यह वीडियो केवल दर्शकों को शिक्षित करने के लिए बनाया गया है, न कि कोई गैर कानूनी या अवैध क्रियाकलापों को दिखाने या सिखाने के लिए। हम अपने चैनल पर कोई भी ऐसी क्रियाकलापों को बढ़ावा नहीं देते हैं जिससे किसी व्यक्ति विशेष, संस्था, संघ या समुदाय को शारीरिक, मानसिक या धन संपत्ति का नुकसान हो। अतः दर्शकों से निवेदन है कि आप लोग वीडियो के किसी भी भाग का गलत तरीके से इस्तेमाल न करें। धन्यवाद।
मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट अजय यादव और आप देख रहे हैं AJAY TECH SUPPORT चैनल को। आज के टॉपिक आपने थंबनेल टाइटल में देखा, जब आपने सही गेस किया। आज टॉपिक है sms forwarder app kaise use kare. आज जो वीडियो बना रहा हूँ अमेजिंग वीडियो है और बहुत काम का आने वाला है। एक बात ध्यान रखिएगा, ये sms forwarder app जो है इसका दो तरीके से इस्तेमाल हो सकता है, लीगल वे में और इलीगल वे में। तो मैं जो वीडियो बन रहा है लीगल वे में बन रहा है, इलीगल वे में नहीं बन रहा है। ध्यान रखिएगा, अगर गलत यूज करेंगे तो आप अपने रिस्क में करेंगे, लेकिन मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के हेल्प के लिए। अगर किसी कारण से आपका मैसेज देखना है किसी पुराने फ़ोन का और वो फ़ोन का एक्सेस आपके पास नहीं है, तो इस ऐप की मदद से आप देख सकते हैं, सिंपली कर सकते हैं ऐसा। एक फ़ोन का मैसेज दूसरे फ़ोन में अपने ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। कैसे करवाना है, क्या करवाना है, सारा ट्यूटोरियल देखेंगे। ऐप का डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ऐप देखने में कुछ ऐसा आपको दिखाई देगा। येलो कलर का जो ऐप आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ लिखा हुआ है sms forwarder. देखिए मैंने मार्क करके दिखाया है। ये ऐप देखने में ऐसा है, इसका डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके मदद से आप एसएमएस को फॉरवर्ड करवा सकते हैं इजीली अपने एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में। कैसे इसका करना है, क्या करना है, स्टेप करके दिखाता हूँ, आप लोग ध्यान से देखिएगा। और फिर से मैं आपको वार्निंग देता हूँ कि इसका इलीगल यूज नहीं करना है, इलीगल यूज करने पे रिस्क आपका होगा। मैं यहाँ पे लीगल यूज बता रहा हूँ और आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करने का तरीका बता रहा हूँ। तो sms forwarder app को डाउनलोड करने के बाद सिंपली ओपन करेंगे। फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा आपके सामने और यहाँ पे कुछ पूछेगा और परमिशन में आएगा, आपको ओके करके आगे बढ़ना है, पढ़ लेना है। आप यहाँ पे देखिए रेड कलर में आपको दे रहा है और यहाँ पे लिख दिया sms forwarder का और भी कुछ लिखा है, if someone tells you to install the this app be careful because the they may be a scammer, ठीक है ना। तो बोला कोई और आदमी आपको अपने फ़ोन में ये ऐप इंस्टॉल करवा रहा है तो सावधान रहना है, वो स्कैमर हो सकता है। इन सब चीज़ से बचना है। देख लेने के बाद टिक मार के आपको आगे बढ़ना है। तो मैं फिर से आपको रिकमेंड करता हूँ कि इसका कोई गलत यूज नहीं करना है और इसका प्राइवेसी पॉलिसी जो है यहाँ पे अच्छे से आप चाहते हैं स्टडी करना तो कर लीजिएगा। बहुत अमेजिंग वीडियो है और ये इंपॉर्टेंट वीडियो भी है, इसे ध्यान से पढ़ना, देखना, समझना और एक्सेप्ट करके आगे बढ़ना है। कोई भी चीज़ में ऐसे आंख बना के विश्वास नहीं करना है और देख लेना है। और यहाँ पे आने के बाद कुछ ऐसा ही खुलेगा और बहुत सारा चीज़ यहाँ पे है। तो यहाँ पे देखिए नीचे में आएंगे तो रिजल्ट में यहाँ पे आएंगे तो रिजल्ट वाला ऑप्शन में आएंगे तो रिजल्ट वाला ऑप्शन में ऐसा कुछ दिखेगा। नीचे पुश वाला में क्लिक करेंगे तो पुश वाला में कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा। फिल्टर वाला में ऑप्शन करेंगे तो फिल्टर वाला में ऐसा कुछ आएगा, कुछ नहीं आ रहा। ऊपर में थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे तो ऊपर में थ्री डॉट्स पे आना चेंज ऑर्डर ऑप्शन आ रहा है। और अगर यहाँ पे थ्री लाइन्स पे क्लिक करेंगे यहाँ कुछ ऐसा कुछ ऑप्शन आपको दिखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दो चीज़ देखना है, जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे इनकमिंग मैसेज और सेटिंग्स दो चीज़ आपको दिखाई दे रहा है। और कोई क्वेश्चन मन में है, जानकारी लेना है तो फैक्ट लिखा है, फ्रिक्वेंटली आस्क क्वेश्चन लिखा ऐसा है, इसमें आप क्लिक करके बहुत सारी चीज़ आप जान सकते हैं। तो सबसे पहले हम इनकमिंग मैसेज में चेक करते हैं और यहाँ पे क्या है, please refer to incoming number and body of the message and the this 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 लिखा है, do you want to save the history, हम सेव कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इस टाइप का आएगा, अलाउ जो बोलेगा अलाउ को करना है, ठीक है। यहाँ पे आएंगे, अलाउ कर देंगे और यहाँ पे ऐप का परमिशन आएगा नोटिफिकेशन एक्सेस का, तो आप इसको चाहे तो चालू भी कर सकते हैं, बंद भी कर सकते हैं, आपके पर डिपेंड करता है। अगर आप चाहते हैं इस ऐप को अच्छे से काम करना, वर्क करवाना, तो इसको ऑन करना ज़रूरी है। यहाँ पे टाइमिंग दे रहा है, टाइमिंग के बाद आपको ओके प्रेस करना है, टाइमिंग से शुरू ओके मैंने प्रेस किया, बैक करेंगे। <clears throat> बोलने का मतलब है परमिशन इसको मिल चुका है। Incoming message for two hours at least last hundred message, ठीक है। यहाँ पर ऊपर हिस्ट्री शो करेगा, यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करके सेव, डिलीट ऑल और हेल्प करके यहाँ, यहाँ सारा आपको इनकमिंग मैसेज का डिटेल्स आपको दिखाई देगा। क्लियर, ये देख सकते हैं। अब कैसे क्या करना समझाते हैं, ध्यान से वीडियो देखिए, बहुत कुछ इसमें है सीखने लायक। यहाँ सेटिंग्स आइकन पे क्लिक करेंगे, जो सेटिंग्स मैं बताऊंगा ध्यान से आपको देखना समझना है, कैसे क्या करना है, एक टू जेड समझना है। तो यहाँ पे जो सेटिंग्स आपको एक एक करके मैं बताता हूँ। यहाँ पे देखिए ऐप का सेटिंग एक्टिवेट है, ऑन है, तो आपका भी ऑन करना है। उसके बाद क्या लिखा, शो रिजल्ट नोटिफिकेशन, ये अगर रिजल्ट का नोटिफिकेशन आपको चाहिए तो ऑन करके देखिए, मतलब जो ऑन है उसको ऑन ही करिए आपके बेहतर रिजल्ट के लिए, ठीक है। सेव रिजल्ट पे भी ऑन है, देखिए ऑन बटन है। रिमोट कंट्रोल में जो लिखा हुआ है, ठीक है ना, रिमोट कंट्रोल में जो लिखा हुआ है जस्ट क्लिक करेंगे तो रिमोट कंट्रोल में इतने सारे ऑप्शंस है और यहाँ पे रिमोट कंट्रोल को ज़्यादा इसमें अब काम करना नहीं है, आपको कन्फ्यूजन हो जाएंगे, तो रिमोट कंट्रोल नहीं करेंगे। और S M S pin code must to work, pin code डालना पड़ता है इसमें, तो पिन कोड का ज़्यादा इसमें हम छेड़खानी नहीं करेंगे। क्लियर, यहाँ ज़्यादा कुछ नहीं करेंगे हम, जो काम का चीज़ है वही आपको बताते हैं कैसे क्या करना है। क्लियर, तो इसके बाद जो आपने देखा यहाँ पे जो काम का चीज़ और जो मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पे अगर ये सेटिंग ऑन है तो आपको ऑन करना, वर्क टाइम ऑफ है तो ऑफ रखना, ज़्यादा कुछ नहीं करना। डुअल सेटिंग में आपको ऑटोमेटिक आपको ट्रेस कर लेगा डुअल सेटिंग का। और ये जो इंपॉर्टेंट सेटिंग यहाँ पे है, ईमेल सेटिंग लिखा हुआ है, ये आपका काम का सेटिंग है, इस ईमेल सेटिंग पे आना है, क्योंकि आपका जो एस एम एस जो फॉरवर्डर जो ऐप है वो काम कैसे करेगा, वो ईमेल पे काम करेगा। जब भी मान लीजिए मैंने इस फ़ोन में इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया है और मैं दूसरे फ़ोन में देखना चाहता हूँ या फिर दूसरे फ़ोन में मतलब कहीं से भी देखना चाहता हूँ, किसी और भी फ़ोन से देखना चाहता हूँ, तो हम अपने ईमेल को ओपन करके इस फ़ोन का मैसेज चेक कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये जितना भी मैसेज इस फ़ोन में आएगा ये ऐप जो है ईमेल के माध्यम से मतलब जीमेल में ट्रांसफ़र कर देगा। तो इसके लिए यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे देखिए सेलेक्ट करेंगे तो नन लिखा हुआ है, नन पे जगह में आपको क्या करना है, आपको सेलेक्ट करना है जीमेल ए पी आई विया। आप एस एम टी पी कर सकते हैं, लेकिन एस एम टी पी करके कोई लाभ नहीं है, ज़्यादा थोड़ा सा एडवांस हो गया है, तो आप सिंपल इसमें टिक मारेंगे और यहाँ पे टेस्ट करने के लिए पहले एक टेस्ट मेल सेंड किया जाएगा। तो यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे हम लोग आएंगे सबसे पहले और जीमेल का जो है साइन इन करेंगे। गूगल साइन इन दिखा रहा है, यहाँ पे आपका जीमेल का लिस्ट खुल जाएगा। तो जो जीमेल से आप लॉगिन करना चाहते हैं उस जीमेल से आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। एक है तो एक दिखाएगा, दो है तो दो दिखाएगा, और नेट स्लो है तो नेट स्लो का प्रॉब्लम हो सकता है। अब जैसा यहाँ पे आएगा, आप देखिए थोड़ा देर में प्रोसेस चालू हो गया है और यहाँ पे प्रोसेस हो रहा है, मतलब कुछ जीमेल से लॉगिन करना घूम फिर का बात यह है। और जो परमिशन मांगता है और यहाँ पे टिक मार देना है इस जगह में जो मैंने आपको दिखाया, और यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, परमिशन मतलब हम लोग इसको दे रहे हैं। और यहाँ पे देखिए ईमेल बैठ चुका है, ये मेरा ईमेल आईडी बैठ गया ऑटोमेटिक। और यहाँ पे आप सेंड टेस्ट मेल जो लिखा हुआ है इसमें सेंड टेस्ट मेल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मेल सेंड हो गया है। टेस्ट मेल का मतलब यहाँ पे है कि ये ट्रिक काम कर रहा है कि नहीं, ये सब कुछ हो रहा है कि नहीं टेस्ट करने के लिए। और टेस्ट करने के बाद अगर फेल होता टेस्ट तो हम लोग क्या करते, दूसरा ईमेल आईडी डाल के देखते। अब हम लोग देखेंगे यहाँ पे सेंड मेल सक्सेसफुल दिखा रहा है। अब हम अपना मेल चेक करके देख लेते हैं मेल में हमारा कुछ आया है या नहीं आया। अगर मेल में कुछ आया होगा इस ऐप के थ्रू तो हम समझ जाएंगे कि ये ट्रिक काम कर रहा है। तो सबसे पहले अपना मेल चेक करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप है हमारा मेल चेक करने का। तो चलिए हम लोग अपना सबसे पहले क्या करेंगे, मेल चेक करेंगे और मेल चेक करके देख लेते हैं कि कुछ इस sms forwarder app के थ्रू से कोई मैसेज आया कि नहीं। तो सबसे पहले इसको हम लोग होम पेज में जाएंगे और अपना जीमेल को ओपन ऐप करेंगे। जीमेल ओपन क्लिक करेंगे। जीमेल क्लिक करने के बाद वही मेल से हम लोग लॉगिन करेंगे, हमारा वही मेल होना चाहिए। तो यहाँ पे हमको लग रहा है एक मैसेज आया है sms forwarder की तरफ से। यहाँ देखिए लिखा है मी और sms forwarder यहाँ पे मेल आया हुआ है, इसमें क्लिक करेंगे और देखते हैं क्या लिखा है। तो यहाँ पे एक फ़ाइल आया है, ठीक है, फाइल के रूप में कुछ है। तो इसको हम ओपन करके चेक करेंगे है क्या चीज़ पहले, ठीक है ना, कंफर्मेशन करने के लिए, तब हम आगे नेक्स्ट स्टेप में बढ़ेंगे। तो मैंने इसमें आ, क्लिक किया और ये ऊपर में देखिए डाउनलोड भी हो रहा है और यहाँ पे डाउनलोड सक्सेसफुली दिखा रहा है। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद एग्री वेग्री मांगेगा क्या है नहीं है, और यहाँ पे सक्सेसफुली दिखा रहा है। तो यहाँ पे देखते हैं डाउनलोड हो गया। तो सबसे ऊपर वाला में जो है M M S P N G लिखा है, इसमें क्लिक करेंगे। यही फाइल था, यहाँ पे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे एक आइकन दिखाई दे रहा है, मतलब फ़ोटो दिखाई दे रहा है sms forwarder का, जो कि ब्लर में है, ठीक है। तो इसका मतलब ये ट्रिक काम कर रहा है सक्सेसफुली। मैंने डाउनलोड किया, देखा, मैसेज चेक किया, ये सब ठीक है। अब उसके बाद हम आएंगे उसी ऐप में वापस से। ये ऐप यहाँ पे है और हम लोग बैक करते हैं, हमारा काम हो गया है। इसके बाद जो नेक्स्ट सेटिंग हम लोग देखेंगे, सब देखिए एम एम एस सेटिंग्स है, नोटिफिकेशन एक्सेस है, सारा चीज़ ठीक है और ज़्यादा इसमें कुछ भी छेड़खानी नहीं करना है। अब जो हमारा मैसेज है वो आना शुरू हो जाएगा हमारे उसमें मेल में, ठीक है। अब यहाँ पे एक ऑप्शन जो है आपका काम का चीज़ है, यहाँ पे हो सकता है आपका काम है, इसमें क्लिक करेंगे फिल्टर।
अब इसमें जो है आपको काम का चीज़ है कि यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको क्या चीज़ फॉरवर्ड करवाना है, तीन ऑप्शन दे रहा है। तो इसमें सबसे जो पहला ऑप्शन है इनकमिंग एसएमएस, इसमें क्लिक कर देना। मतलब जो भी इनकमिंग एसएमएस होंगे, मतलब जो भी मैसेज इस फ़ोन में आएगा वो उस जीमेल आईडी में ऑटोमेटिकली ट्रांसफ़र होगा। और आपको अगर देखना है कि क्या इस फ़ोन में मैसेज आया है बिना फ़ोन टच किए, तो आप उस जीमेल आईडी को लॉगिन करेंगे कहीं भी, कंप्यूटर, लैपटॉप, कोई भी और मोबाइल में कहीं भी जहाँ भी लॉगिन हो जाए, लॉगिन करके आप सिंपली देख सकते हैं कि इस फ़ोन में क्या मैसेज है। तो sms forwarder की तरफ से मैसेज ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो हम इनकमिंग एसएमएस को सिलेक्ट करेंगे, फिल्टर हो गया। एक और आपको यहाँ पे मिलेगा कि आपको सेंड कहाँ करना है, ठीक है। यहाँ देखिए क्या लिखा है, थोड़ा ध्यान से आप पढ़ लीजिएगा तो आपको भी आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। वेयर टू सेंड मतलब please enter the phone number या ईमेल या URL to the another device that will receive a message from this device, ठीक है। तो अब एक चीज़ आपको समझ में आएगा, एक चीज़ और, ये जो मैंने ईमेल आईडी लॉगिन किया था उसमें तो ट्रांसफ़र होगा ही, ठीक है ना। और अगर आपको किसी और में आपको चाहिए कि नहीं मैं उस ईमेल आईडी में नहीं चाहता हूँ, मैं किसी फ़ोन नंबर पे पर्टिकुलरली चाहता हूँ फ़ोन नंबर में वो मैसेज ट्रांसफ़र हो जाए या फिर आ, किसी दूसरे ईमेल आईडी में वो ट्रांसफ़र हो जाए, तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो इस जगह में जहाँ है ईमेल या फ़ोन नंबर आप डाल सकते हैं सिंपली क्लिक करके। तो मान लीजिए मैं चाहता हूँ उस ईमेल पे ना जाए, अगर मैं यहाँ पे कुछ भी टाइप करूँगा तो एक बात ध्यान रखिएगा, वो जो ईमेल आईडी लॉगिन किए थे अभी जस्ट इससे पहले उसमें मैसेज नहीं जाएगा। अगर आप यहाँ पे ब्लैंक छोड़ देते हैं तो उसी ईमेल आईडी पे सब कुछ जाएगा, ठीक है। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप क्या चाहते हैं। तो मैं चाहता हूँ नहीं उस ईमेल आईडी में ना जाए, मेरा पर्टिकुलर किसी फ़ोन नंबर पर जाए। तो मैं यहाँ पर कोई भी एक जस्ट फ़ोन नंबर बैठाता हूँ, यहाँ पर ये एक फ़ोन नंबर बैठाता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, यहाँ पे ऐसा फ़ोन में डाल दिया और डालने के बाद, ठीक है, तो ये फ़ोन नंबर जो है ऑटोमेटिकली इस फ़ोन में, अब इस फ़ोन में जितना ही मैसेज होगा इस नंबर पे ऑटोमेटिकली ट्रांसफ़र होगा और उस जीमेल आईडी पे ट्रांसफ़र नहीं होगा। और सेव पे क्लिक कर देंगे तो सेव होगा और अलाउ होगा, ठीक है, सेव होगा अलाउ होगा, जो परमिशन मांगता है अलाउ करते जाएंगे। देखिए मैं अलाउ कर रहा हूँ और ओके मार रहा हूँ, ठीक है।
I, I never doubted the process.
I, I never doubted the
यहाँ पे
I think the process is good.
process. I think.
The process is scientific.
थोड़ा सा फ्री एप्लीकेशन है तो यहाँ पे ऐड आएगा तो इसको मैं काट देता हूँ, ठीक है।
Uh, you cannot get a better process than this.
यहाँ काटा और ओके परमिशन दे दिया मैंने, ठीक है। फिल्टर ऑन हो गया है, जो जो अलाउ करने बोलता है आपको सिंपली अलाउ करते जाना है, काम खत्म हो गया। अगर फिल्टर के सेक्शन में और कोई आपको बदलाव करना है और कुछ चेंजेस करना है और कुछ ऐड करना है, यहाँ ऐड बटन पर क्लिक करके फिर से यहाँ पे आप सिलेक्ट करेंगे और फिर से उस हिसाब से अगर आप कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो नोटिफिकेशन का भी इसका एक्सेस कर सकते हैं, मतलब इसके फ़ोन में कोई भी चीज़ का नोटिफिकेशन आता है, सिर्फ एसएमएस ही नहीं, माने व्हाट्सअप का कोई नोटिफिकेशन आया, फेसबुक का नोटिफिकेशन आया, मैसेज का नोटिफिकेशन आया या किसी भी ऐप का नोटिफिकेशन आया, तो आप यहाँ पर इस नोटिफिकेशन को भी पढ़ सकते हैं। तो उसके लिए भी यहाँ पर आप काम कर सकते हैं। सेम प्रोसेस है कि आप किसी ईमेल आईडी पे इसका ट्रांसफ़र करवाना चाहते हैं कि आप फ़ोन नंबर पे चाहते हैं। तो फिर से मैं उसी फ़ोन नंबर को डालूंगा जिस फ़ोन में मैंने उसको सिलेक्ट किया था, ठीक है।
और ये नंबर है ये वाला, और मैं यहाँ पे सेव क्लिक करूँगा। इसका मतलब यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया कि मैसेज भी मैं देख पाऊँगा और साथ में इसका जो नोटिफिकेशन आएगा वो भी देख पाऊँगा। क्लियर। और साथ में एक फ़िल्टर और भी ऑप्शन था जो यहाँ पे क्लिक करके आप कर सकते हैं, लेकिन वो प्रीमियम वर्जन हो जाएगा। ये वाला ऑप्शन है, ये वाला आउटगोइंग मैसेज। अगर इस फ़ोन से कोई बंदा किसी और को मैसेज कर रहा है तो आप उसको भी देख सकते हैं इस तरीक़ा से, लेकिन ये प्रीमियम वर्जन में है, आप देख पा रहे हैं, पैसा खर्च करना पड़ेगा। तो मैं जब भी वीडियो बनाता हूँ फ्री वाला वीडियो बनाता हूँ, पैसे खर्च वाला नहीं बनाता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे दो फिल्टर्स है, इसका मतलब अब आपका काम सक्सेसफुली हो चुका है। पहला फ़िल्टर था एसएमएस के लिए, दूसरा फ़िल्टर था नोटिफिकेशन के लिए। क्लियर। अब यार इस जब भी इस फ़ोन में कोई एसएमएस या नोटिफिकेशन घुसेगा तो जो नंबर अभी डाला गया है उसी नंबर पे वो ऑटोमेटिकली ट्रांसफ़र हो जाएगा, चाहे वो नंबर कोई भी डिवाइस में लगा हो, चाहे दुनिया के किसी भी डिवाइस में हो, चाहे दुनिया के कोना में कोई भी फ़ोन छिपा हो, वहाँ पे वो नंबर लगा हो, वो सिम लगा हो, तो इस फ़ोन का मैसेज ऑटोमेटिकली उसमें फॉरवर्ड होगा। क्लियर, आपको समझ में आ गया। इस तरह से ये एप्लीकेशन काम करता है। ये आप काम करना शुरू कर दिया है। अभी तक इस फ़ोन में कोई मैसेज नहीं आया है, जस्ट इसी वजह से कि अभी भी कोई मैसेज शो नहीं करेगा उस नंबर पे। उस नंबर पर अगर अभी मैसेज आया होता तो उस नंबर पे मैं आपको लाइव करके दिखा देता कि देखिए मैसेज कैसे फॉरवर्ड हो रहा है। आप नोटिफिकेशन और मैसेज दोनों ही देख पाएंगे ईजिली, आसान तरीका से। और लास्ट जो मैं बताया आप लोगों को कि अगर आपको आउटगोइंग मैसेज भी देखना है, मतलब इस फ़ोन से जो भी मैसेज किसी ने किसी को किया है तो इसको भी अगर देखना है अपने फ़ोन या ईमेल आईडी पे तो उसको भी देख सकते हैं, लेकिन वो प्रीमियम वर्जन है, पैसा खर्च करना पड़ेगा। क्लियर। तो आपको आइडिया हो गया होगा कैसे क्या करना है, इस ऐप को कैसे इस्तेमाल करना है। तो sms forwarder app काफ़ी काम का है। अब आप करने के बाद इस ऐप को डिलीट नहीं करेंगे, बस आप सिंपली इसको रखेंगे, वो ऑटोमेटिकली इस ऐप को ओपन करने की आवश्यकता नहीं है, अपना बैकग्राउंड में काम करता ही रहेगा। और जब भी इस फ़ोन में मैसेजेस आएगा कोई भी या फिर नोटिफिकेशन आएगा तो ऑटोमेटिकली उस नंबर पे वो मैसेज या नोटिफिकेशन ट्रांसफ़र हो जाएगा, मतलब फॉरवर्ड हो जाएगा, आपको ज़्यादा हाथ पर नहीं मारना पड़ेगा। क्लियर। और अगर यहाँ पे फिलअप नहीं करते अपना नंबर तो जो ईमेल आईडी पहले लॉगिन किया गया था उसी ईमेल आईडी में ऑटोमेटिकली मैसेज सब ट्रांसफ़र होता। अगर वीडियो समझ में आया हो, हेल्पफुल रहा हो, अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक करना, और इस तरह का वीडियो और भी देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए बाय, जय हिंद, धन्यवाद।